हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to add leads from Facebook lead ads to Google Sheets instantly. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम Facebook Lead Ads और गूगल शीट्स के बीच में कनेक्शन बना सकते हैं कि जैसे Facebook Lead Ads में कोई नई लीड आपको मिले तो ऑटोमेटिकली आप उसकी डिटेल्स ऐड कर सकते हैं गूगल शीट की रो में, ताकि आप उसका बैकअप रख सकें या उसको एनालाइज कर पाएं। जी हाँ, आप इस प्रोसेस को automate भी कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Facebook Lead Ads और गूगल शीट्स के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके। इसमें हमारा ट्रिगर होगा कोई नई लीड जनरेट होना Facebook Lead Ads में, और हमारा एक्शन होगा ऑटोमेटिकली सेम लीड्स की डिटेल एंटर हो जाना गूगल शीट की रो में। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे automation को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है मेरा एक फॉर्म जो मैंने क्रिएट किया है Facebook Lead Ads पे, इसका नाम है रजिस्ट्रेशन फॉर्म। अब देखिए, जब भी ये फॉर्म कोई पर्सन फिल करेगा ऑटोमेटिकली इसकी डिटेल्स ऐड हो जाएगी गूगल शीट की रो में। तो आइए चालू करते हैं एक रियल टाइम एग्जांपल के साथ। तो देखिए, फॉर्म मैंने यहाँ पे ओपन करके रखा है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म। यहाँ पे मैंने कुछ डिटेल्स फिल करके रखी हैं, लाइक जो लीड है उनका ईमेल, उनका फुल नेम और उनका फ़ोन नंबर। अब जैसे ही मैं नेक्स्ट पर क्लिक करके इस फॉर्म को सबमिट करूंगा, ऑटोमेटिकली इंस्टेंटली जो भी डिटेल्स मैंने यहाँ पे फिल करी है इस फॉर्म को फिल करने के लिए, वो डिटेल्स जाकर रिकॉर्ड हो जाएगी गूगल शीट की रो में। और देखिए, इंस्टेंटली ये डिटेल्स यहाँ पे आके हो चुकी हैं ऐड। जैसे ही मैंने फॉर्म फिल किया, यहाँ पे देखिए टेस्ट यूजर है नेम, ईमेल है test user at the rate Pabblytudes dot com और ये है हमारी लीड का फ़ोन नंबर। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मैंने कैसे किया, कैसे मैंने Facebook Lead Ads और गूगल शीट के बीच में कनेक्शन बनाया कि जैसे ही मैंने Facebook Lead Ads पे जो मैंने फॉर्म क्रिएट करके रखा है उसको फिल किया तो इंस्टेंटली उसकी डिटेल्स गूगल शीट पे जाके हो गई ऐड। तो ये मैंने किया है automation के मैजिक से, मतलब Pabbly Connect की हेल्प से। तो चलते हैं न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग software है जहाँ आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट integrate कर सकते हैं। Pabbly की मदद से मैंने गूगल शीट्स और Facebook Lead Ads के बीच में एक कनेक्शन किया है बिल्ड। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। जैसे आप साइन इन पे क्लिक करेंगे आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करूंगा मैं एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। हमको जाना राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे। इसके बाद आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां हमको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं add Facebook leads to Google Sheets. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। फिर क्लिक करना आपको क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज, इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है when this happens, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है do this, मतलब ऐसा कर दो। तो आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जो भी हमने फॉर्म क्रिएट करके रखा है Facebook Lead Ads पे, जैसे ये लीड ये फॉर्म फिल करेगी तो ऑटोमेटिकली उस लीड की डिटेल्स ऐड हो जानी चाहिए गूगल शीट में। तो देखिए जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी Facebook Lead Ads. तो यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी trigger application Facebook lead ads और हमारा ट्रिगर इवेंट होगा न्यू लीड। इसका मतलब Facebook Lead Ads में जैसे कोई नई लीड जनरेट होती है तो इंस्टेंटली हम चाहते हैं हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर हो जाए और एक्शन एप्लीकेशन मतलब गूगल शीट में जाके वो सारी डिटेल्स हो जाए ऐड। यहाँ पे मैं चूज करूंगा अपनी एक्शन एप्लीकेशन और एक्शन इवेंट हमारा होगा ऐड न्यू रो। जैसे कोई नई लीड की डिटेल्स आए हम चाहते हैं कि वो नई रो में जाके ऑटोमेटिकली हो जाए ऐड गूगल शीट्स की। ये मैंने चूज कर लिया अपना एक्शन इवेंट और ये है हमारा ट्रिगर इवेंट। अब देखिए हमको Facebook Lead Ads और गूगल शीट के बीच में एक कनेक्शन, एक integration बनाना है। तो देखिए इन दोनों को अब हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। सबसे पहले Facebook Lead Ads क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे और Facebook Lead Ads का जो हमारा अकाउंट है इसको कनेक्ट करेंगे हम Pabbly Connect से। जाना है एड कनेक्शन पे, फिर क्लिक करना है connect with Facebook lead ads और चूज कर लेना अपना अकाउंट। अकाउंट चूज करते हैं आपको यहाँ पे एक्सेस प्रोवाइड करनी है। तो देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे हो चुका है सक्सेसफुल। इसका मतलब जो हमारा Facebook Lead Ads का अकाउंट है वो कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अकाउंट चूज करते ही फिर आपको चूज करना है पेज और जो फॉर्म आपने क्रिएट किया उस पेज में उसको। तो देखिए इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूँ फेसबुक के अकाउंट पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक पेज क्रिएट करके रखा है जिसको मैंने नाम दिया है A B C grocery store. इसके लेफ्ट हैंड साइड पे मेटा बिजनेस सूट आप करेंगे ओपन, तो देखिए आपके सामने ओपन हो जाएगी ये विंडो। फिर आपको क्लिक करना है ऑल टूल्स पे और स्क्रॉल डाउन करना है नीचे, फिर क्लिक करना आपको इंस्टेंट फॉर्म्स पे। तो देखिए मैंने इस particular page ABC grocery store वाले पेज पे मैंने दो फॉर्म क्रिएट करके रखे हैं। एक का नाम है रजिस्ट्रेशन फॉर्म, एक का नाम है ग्रोसरी फ्लायर्स फॉर्म। मैं चाहता हूं कि जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है जब भी कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करे तो ऑटोमेटिकली एक लीड जनरेट हो जाए और उसकी डिटेल्स गूगल शीट पर जाके हो जाए ऐड। तो देखिए ये जो पर्टिकुलर फॉर्म है रजिस्ट्रेशन फॉर्म और ये जो पेज है एबीसी ग्रोसरी स्टोर, ये पेज और फॉर्म हमको सिलेक्ट करना है Pabbly Connect पे। तो देखिए जो हमारे पेज का नाम है वो है एबीसी ग्रोसरी स्टोर। तो यहाँ से मैं चूज कर लूंगा अपना पेज। तो यहाँ पे सर्च कर लेते हैं अपने पेज का नेम एबीसी ग्रोसरी स्टोर। तो देखिए ये है हमारे पेज का नेम एबीसी ग्रोसरी स्टोर और जो हमारे फॉर्म का नेम है वो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म। दोनों फॉर्म जो हमने क्रिएट करके रखे हैं आप देख सकते हैं दोनों फॉर्म आपको Pabbly Connect में यहाँ पे दिख रहे होंगे। यहाँ से हम चूज करेंगे रजिस्ट्रेशन फॉर्म। अब जैसे ही मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा आप देखेंगे यहाँ पे हमको एक रिस्पॉन्स मिलेगा Pabbly Connect पे। स्क्रॉल डाउन करते हैं नीचे और देखिए रिस्पॉन्स हमको क्या मिला है, एरर एम्प्टी डेटा। क्योंकि जो फॉर्म हमने क्रिएट किया है, ये जो फॉर्म रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, इस फॉर्म को किसी भी पर्सन ने अभी फिल नहीं किया है, कोई भी लीड जनरेट नहीं हुआ है, इसलिए Pabbly Connect के पास जो रिस्पॉन्स आया है वो एक ब्लैंक रिस्पॉन्स आया है। और देखिए यहाँ पे लिखा आ रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स, इसका मतलब Pabbly Connect रिस्पॉन्स का वेट कर रहा है और हमको इंस्ट्रक्शन में बोला गया है कि हमको लॉगिन करना है उस एप्लीकेशन में और करना है एक टेस्ट सबमिशन। इसका मतलब जाना है Facebook Lead Ads के अकाउंट पे जो फॉर्म हमने क्रिएट किया रजिस्ट्रेशन फॉर्म, इस फॉर्म को हमको करना है फिल कुछ डमी डिटेल्स के साथ। तो आप देखेंगे जो भी डिटेल्स आप फिल करेंगे वो इंस्टेंटली कैप्चर हो जाएगी Pabbly Connect के पास। तो चलिए फॉर्म करते हैं फिल। न्यू टैब पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ओपन करके रखा है Meta for developers. My apps पे आपको जाना है। माई एप्स पे जाने के बाद ऊपर आप एक ऑप्शन देख रहे होंगे टूल्स का, आपको क्लिक करना है टूल्स पे, स्क्रॉल डाउन करना है नीचे, फिर जाना है lead ads RTU debug tool में। इसको आप जैसे ओपन करेंगे तो ये आपसे यहाँ पे पूछेगा पेज एंड फॉर्म। तो देखिए यहाँ पे आपको चूज करना है वापस वही पर्टिकुलर पेज जिसपे कि आपने फॉर्म किया है क्रिएट। तो देखिए हमारे पेज का नाम था एबीसी ग्रोसरी स्टोर, यहाँ से मैंने चूज कर लिया अपना पेज। फिर आता है फॉर्म, तो फॉर्म है हमारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म। अब क्लिक करना आपको प्रीव्यू फॉर्म पे और देखिए फॉर्म आपके सामने हो जाएगा ओपन। अब जैसे कोई पर्सन कोई लीड इस फॉर्म को फिल करेगा ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स कैप्चर हो जाएगी यहाँ Pabbly Connect के पास। तो चलिए ये मैं आपको करके दिखाता हूँ। जाना आपको अपने फॉर्म पे और मान लीजिए ईमेल इस बार हम देते हैं, तो देखिए सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे कर दी है प्रोवाइड। ईमेल है Rahul at the rate Pabbly tools dot com, full name है राहुल गुप्ता, ये हमारी लीड का नेम और ये है उनका फोन नंबर। अब क्लिक करते हैं हम नेक्स्ट पे और देखिए यहाँ पे हमको फिर क्लिक करना है सबमिट पे और फॉर्म हमारा यहाँ पे हो चुका है सबमिट। क्लिक करेंगे हम कैंसिल पे तो देखिए सक्सेसफुली हमने जो फॉर्म है वो सबमिट कर दिया है, फिल कर दिया है जो फॉर्म हमको मिला था Facebook Lead Ads पे। अब देखिए सेम डिटेल्स जो मैंने यहाँ पे फिल करी है हमारी लीड की, वो कैप्चर हो जाएगी Pabbly Connect के पास। और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स मिल चुका है Pabbly Connect पे। ये हमारी लीड का नेम राहुल गुप्ता, ये है उनका email Rahul at the rate Pabbly tools dot com और ये है उनका फोन नंबर। आप देख सकते हैं सारी डिटेल्स हमको Pabbly Connect पे ऑटोमेटिकली हो चुकी है कैप्चर। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration है वो वर्क कर रहा है। हमने Facebook Lead Ads को Pabbly Connect से कनेक्ट कर दिया है। जैसे ही Facebook Lead Ads पे कोई नई लीड आएगी इंस्टेंटली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कर लेगा कैप्चर। अब सेम डिटेल्स हम ऐड करना चाहते हैं गूगल शीट की रो में, तो जाऊंगा मैं गूगल शीट पे, एक्शन एप्लीकेशन पे क्लिक करूंगा कनेक्ट पे और अब गूगल शीट्स के अकाउंट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। जाना हमको ऐड न्यू कनेक्शन पे, क्लिक करना है साइन इन विद गूगल और चूज कर लेना अपना अकाउंट जहां पे आपने गूगल शीट क्रिएट करके रखी है। इसके बाद आपको एक्सेस प्रोवाइड करना है Pabbly Connect को गूगल शीट से कनेक्ट करने के लिए। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन हो चुका है सक्सेसफुल। इसका मतलब जो गूगल शीट है वो कनेक्ट हो चुकी है Pabbly Connect से। अकाउंट कनेक्ट होती है फिर आपको चूज करनी है सबसे पहले अपनी स्प्रेडशीट। तो देखिए जो हमारी स्प्रेडशीट का नेम है, गूगल शीट जो मैंने क्रिएट करके रखी है उसका नेम है Facebook Lead Ads. इसका मतलब जैसे कोई नई लीड जनरेट होती है फेसबुक लीड से, उसकी डिटेल्स मैं ऐड करना चाहता हूँ इस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट में। यहाँ पे मैंने कुछ कॉलम्स बनाए like name, email, phone number. तो देखिए ये जो सेम स्प्रेडशीट है Facebook Lead Ads, ये मैं चूज कर लूंगा Pabbly Connect पे।
Facebook Lead Ads और देखिए मैंने यहाँ पे स्प्रेडशीट कर ली सिलेक्ट। तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली जो भी कॉलम्स मैंने यहाँ पे क्रिएट करके रखे हैं ये सेम कॉलम्स फैच हो जाएंगे Pabbly Connect के पास। और देखिए अकाउंट कनेक्ट होते ही name, email, phone number same column आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। शीट हमारी एक ही है तो शीट वन हमारे सिस्टम ने ऑटोमेटिकली कर लिया डिटेक्ट। फिर आता है नेम, ईमेल, फोन नंबर। तो ये फील्ड्स हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो response हमको मिला था ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब Facebook Lead Ads से, इन्हीं डिटेल्स का यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे, Facebook Lead Ads जो कि आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे हम करेंगे क्लिक और यहाँ से मैप कर देंगे हमारी लीड का नेम। इसी तरीके से जो लीड का ईमेल एड्रेस था वो भी हम कर देंगे मैप, और इसी तरीके से जो लीड का फ़ोन नंबर था वो डिटेल्स भी हम यहाँ पे कर देंगे मैप। मैं यहाँ पे वही डिटेल्स ऐड कर रहा हूँ जो मेरे को Facebook Lead Ads से मिली थी, क्योंकि हम चाहते हैं कि जो Facebook Lead Ads पे जो हमने फॉर्म क्रिएट करके रखा है, जब भी उससे कोई नई लीड जनरेट हो तो ऑटोमेटिकली सेम लीड की डिटेल्स हम ऐड करना चाहते हैं गूगल शीट पे बैकअप के लिए। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे मैंने मैपिंग का यूज़ क्यों किया है और ये मैपिंग का मतलब क्या होता है। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जब भी ये वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। इसका मतलब जो फॉर्म आपने क्रिएट किया था Facebook Lead Ads पे, जब भी कोई पर्सन इस पर्टिकुलर फॉर्म को फिल करेगा तो जो पर्सन का नेम है, जो उनका ईमेल है, जो उनका फ़ोन नंबर है, ये डिटेल्स हमेशा होती रहेंगी चेंज। तो वो जो नया डेटा है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट, जहाँ जहाँ मैंने यूज़ किया है मैपिंग का। क्योंकि ये जो पूरा automation है केवल आपको एक बार सेटअप करना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा, आपको कोई भी मैनुअल वर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब जैसे मैं save and send test request के बटन पर क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली जो भी डिटेल्स मैंने यहाँ पे मैप करी है ये ऐड हो जाएगी गूगल शीट की रो में। और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई response मिल चुका है जो कि एक पॉजिटिव एपीआई response है। तो चलते हैं हमारी गूगल शीट पे और देखिए सेम डिटेल्स ऑटोमेटिकली यहाँ पे आके हो चुकी है ऐड। हमारी लीड का नेम है Rahul Gupta, email Rahul at the rate Pabbly tuts dot com और ये है उनका फ़ोन नंबर। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है Pabbly Connect पे इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। जैसे Facebook Lead Ads पे कोई नई लीड जनरेट हुई, इंस्टेंटली उसकी डिटेल्स जाके ऐड हो गई हैं गूगल शीट की रो में। तो आइए एक बार और इस वर्कफ्लो को चेक करते हैं। वापस चलते हैं हमारे फॉर्म पे जो हमने क्रिएट किया था रजिस्ट्रेशन फॉर्म। तो देखिए ये है वो फॉर्म। अब इस फॉर्म को मैं करता हूँ फिल, इस बार कुछ और डिटेल्स के साथ। तो चलिए इस बार जो ईमेल है, ईमेल हम देते हैं। तो देखिए ये डिटेल्स मैंने यहाँ पे कर दी फिल। ईमेल डेनियल्स जो zero nine zero at the rate Gmail dot com, Daniels जो हमारी लीड का नेम, या उनका फोन नंबर। क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे, सबमिट पे, इसको करते हैं कैंसिल और देखिए सक्सेसफुली जो फॉर्म है वो हमने कर दिया है फिल। अब चलते हैं हमारी गूगल शीट पे और देखिए सेम डिटेल्स जो हमने फिल करी थी उस फॉर्म पे वो यहाँ पे आके ऑटोमेटिकली हो चुकी है ऐड। ये हमारी लीड का नेम डेनियल जो, ये उनका ईमेल एड्रेस और ये उनका फ़ोन नंबर। इसका मतलब जो automation हमने सेटअप किया है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है, इंस्टेंटली वर्क कर रहा है। और ये जो पूरा automation है जैसे कि मैंने आपको बताया है, ये केवल आपको एक बार सेटअप करना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के integration Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.